नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम आपको एक बहुत बड़ी अपडेट देने जा रहे हैं चुनाव को लेकर। जी हाँ, जो चुनाव होने हैं अभी हरियाणा में, जो निकाय चुनाव होने हैं उनमें एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है। बहुत दिनों से ये खबर आ रही थी कि अभी पार्टी सिंबल पर जो बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, जैसे भाजपा है, कांग्रेस है, जेजेपी है और इनेलो, ये बड़ी बड़ी पार्टियां अपने पार्टी सिंबल पर चुनाव लड़ेंगी, पर इनके ऊपर भी एक आपत्ति दर्ज हो गई है। हम आपको वीडियो में पूरा बताएंगे, तो वीडियो को देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिए ताकि ऐसी ऐसी अपडेट्स आपको समय समय पर मिलती रहें। अब देखिए, हम पूरी खबर आपको बता देते हैं कि पार्टी के चिन्हों पर नहीं कर नहीं करवाए जा सकते हैं निकाय चुनाव। High court के एडवोकेट ने जताई आपत्ति और संशोधन की मांग की है। हरियाणा में मौजूदा कानून के अनुसार संभावित नगर निकाय चुनाव में राजनीतिक दलों के चुनाव चिन्हों पर नहीं करवाए जा सकते हैं। जी हाँ, जो उनके आरक्षित चुनाव चिन्ह है, जैसे कमल का फूल है, जैसे जो भी जैसे हाथ का निशान है, इनेलो का जो भी निशान है, उनके ऊपर अब इलेक्शन नहीं करवाए जा सकते। हालांकि वर्षों से प्रदेश में ऐसा होता आया है और आज तक किसी ने इस पर कोई आपत्ति या सवाल नहीं उठाया था। अब पंजाब एंड हरियाणा High Court में जो वकील हैं हेमंत कुमार जी, उन्होंने इस पर आपत्ति दर्ज कराकर कानून में संशोधन की मांग रखी है। ये जो पहले से होता आ रहा था कि सभी पार्टियां अपने सिंबल पर इलेक्शन लड़ती थी, अब उसके ऊपर रोक लगती हुई नजर आ रही है, क्योंकि इसके ऊपर High Court में आपत्ति दर्ज हो गई है। इसी महीने फरवरी में आयोग द्वारा उपरोक्त नगर निकायों की मतदाता सूचियों को संशोधित और अपडेट करने के का ताज़ा कार्यक्रम जारी किया एवं अगले महीने 24 मार्च तक उक्त सभी निकायों की मतदाता सूचियों का फाइनल प्रकाशन कर दिया जाएगा। जी हाँ, 24 मार्च तक सभी जो मतदाता सूचियां हैं उनका अंतिम प्रकाशन किया जाएगा और उपरोक्त 48 नगर निकायों में पुराने स्थापित निकायों के साथ साथ गत तीन वर्षों में घोषित सात नए नगर निकाय भी शामिल हैं। एडवोकेट हेमंत ने बताया कि कानूनी प्रावधान के अनुसार नगर निकाय और नगर निगमों के चुनाव में राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा समय समय पर जारी फ्री चुनाव चिन्हों की सूची से तो चुनाव लड़ रह, लड़ रहे उम्मीदवारों को संबंधित निर्वाचन अधिकारी द्वारा चिन्ह आवंटित किए जा सकते हैं। जी हाँ, जो फ्री चुनाव चिन्ह मिलते हैं, जो किसी पार्टी के नहीं होते, जो किसी को भी कोई भी चिन्ह मिल सकता है, उन पर इलेक्शन लड़े जा सकते हैं। लेकिन भारतीय चुनाव आयोग द्वारा रजिस्टर्ड एवं मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय दलों और क्षेत्रीय दलों और उनके लिए आरक्षित चुनाव चिन्ह जैसे भाजपा का कमल का फूल, कांग्रेस का पंजा यानी हाथ का निशान, जजपा की चाबी, इनेलो का चश्मा आदि चिन्ह प्रत्याशियों को आवंटित नहीं किए जा सकते। ये थी एक बहुत बड़ी अपडेट चुनाव को लेकर, जो अभी अभी सरगर्मियां बढ़ी हुई हैं निकाय चुनाव को लेकर कि निकाय चुनाव भी हो जाएंगे, तो इसकी बड़ी अपडेट थी। तो ऐसी ही अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।